Hello everyone, welcome back to the Achiever Zone. मैं विवेक आज आप लोग के साथ LCM and HCF का पार्ट टू डिस्कस करूंगा। पार्ट वन बेसिक पर रिलेटेड था और I think सारे के सारे पार्ट आपको आ भी गए होंगे, कोई भी ऐसा क्वेश्चन होगा नहीं जो फंसा होगा। और सबसे इंपॉर्टेंट, प्रैक्टिस कर रहे हो कि नहीं? अगर प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो तो भाई मेरे कॉपी पेन उठाया करो, बुक उठाओ और उससे सारे क्वेश्चन देख के स्टार्ट करो, क्योंकि मुझे जो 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 सही क्वेश्चन दिखते हैं वो तो मैं करा देता हूँ आप लोगों को, बट प्रैक्टिस की नीड है यार, क्योंकि हो सकता है जो मुझे थोड़ा ईजी लगा हो वो आपके लिए टफ हो, तो प्रैक्टिस जरूर करो। और आज की क्लास स्टार्ट करेंगे हम लोग। आज हम लोग कुछ ऐसे क्वेश्चंस को सीखेंगे जो लगातार एग्जाम पर रिपीटेड होते हैं, मतलब एक रिपीटेटिव पैटर्न है जिसे वो फॉलो करते हैं और हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इन क्वेश्चंस को हम लोग देखेंगे, ध्यान से आप लोग समझेंगे। स्टार्ट करेंगे अपने इंट्रो के साथ। और आप लोग जानते ही हैं पिछले आठ सालों से मैं बैंकिंग और ssc के लिए क्वांट और एडवांस मैथ्स का पार्ट पढ़ा रहा हूं और achievers zone कानपुर में मैं ऑफलाइन क्लासेस लेता हूं। इस यूट्यूब चैनल पे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपको क्लासेस और गाइडेंस प्रोवाइड होता है। अब कैसे आपको वीडियो का फ़ायदा उठाना है तो आपको पता है, स्टार्टिंग टू एंड आपको सारे के सारे वीडियो देखने होते हैं, स्किप नहीं करना है, आंसर देने हैं साथ साथ कॉपी पेन लेकर बैठें। मैक्सिमम लोग नहीं बैठे होंगे भाई, कॉपी पेन उठा लो और फिर आप लोग स्टार्ट करें। और अगर आपको नोट्स बनाने हैं तो नोट्स बनाएं वीडियो देखने के बाद, साथ साथ मत बनाना, अदरवाइज दोनों में से कोई भी काम नहीं कर पाओगे, ना सीख पाओगे ना नोट्स बना पाओगे। सारे के सारे ग्रुप्स जो हम लोग रन करते हैं उसके आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएंगे, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर इस चैप्टर को पढ़ना है या इससे रिलेटेड और चैप्टर्स पे बाकी आपको वीडियोस देखने हैं, बेसिक या इस तरीके से और वीडियोस, तो आपको प्लेलिस्ट प्रॉपर मिल जाएगी। प्लेलिस्ट सेक्शन पे जाएं और उस प्लेलिस्ट पे सर्च करें। मैंने टाइप वाइज और लेवल वाइज उसी तरीके रखा हुआ जैसे आपको पढ़ना चाहिए, ठीक है। तो चलो आज का क्लास स्टार्ट करते हैं एक सिंपल से क्वेश्चन के साथ। ये क्वेश्चन देखें, ऐसे क्वेश्चन अच्छे बनते हैं, कई बार स्टूडेंट एक बार में कंफ्यूज हो जाते हैं इन पे। बोला गया है the least perfect square which is divisible by each of 21, 36 and 66। वो लीस्ट न्यूनतम परफेक्ट स्क्वायर मतलब पूर्ण वर्ग है, तो वो न्यूनतम पूर्ण वर्ग बताएं जो इन सभी से कंप्लीटली डिविजिबल हो। तो अगर आपसे मैंने ये नॉर्मल नंबर पूछा होता जो इन सबसे डिविजिबल हो, तो आप कह देते सर इनका LCM आएगा, बट क्या लीस्ट स्क्वायर के केस में ऐसा बन पाएगा? ऑब्वियस सी बात नहीं बनेगा। तो यहाँ पर क्या होना चाहिए, जल्दी से देखें, आंसर कमेंट करें अपना। लीस्ट परफेक्ट स्क्वायर मतलब पूर्ण वर्ग होना चाहिए, 21, 36 और 66 से डिविजिबल चाहिए। अच्छा, LCM कहीं ना कहीं तो माइंड पे आ रहा होगा। अपने पास क्या है, 21 है, अपने पास 36 है और अपने पास 66 है, ठीक है। लीस्ट की बात करिए तो LCM से रिलेट करेगा, ये भी बात आप लोग जानते हो। अच्छा, 21 को देखें तो 7 इंटू थ्री इसके फैक्टर्स बनते हैं। 36 के क्या फैक्टर्स क्या बनेंगे, 6 इंटू सिक्स, मतलब आप इसको 2 into two into three into three बोल सकते हैं। और 66 के बात करें तो ये क्या बनेगा, 2 इंटू थ्री इंटू इलेवन, ये सारे के सारे बनते हैं कि नहीं। अच्छा, अगर मैं इसका LCM लेने की बात करूं तो LCM क्या होता है कि भाई अगर कोई चीज़ कहीं पे कॉमन दिखाई दे रही है तो उसको एक बार ले लें और बाकी जो भी बच जाता है उसको भी आपको ले ही लेना है।
LCM निकालना आता है ना, मैंने सिखाया नहीं है लेकिन बेसिक वीडियो पे बताया हुआ है, आप देखिएगा, या फिर मैं प्लेलिस्ट में उन वीडियोस को अलग से ऐड कर दूंगा। मैंने वो टीचिंग exams के टाइम पर वीडियो बनाए थे तो बेसिक हैं वो वीडियोस, आप लोग जरूर देख लीजिएगा उन सभी को। अब इसका LCM क्या होगा, सबसे पहले देखो तीन हर जगह कॉमन दिखाई दे रहा है, ये दिखा, तो क्योंकि ये तीन हर जगह कॉमन है तो इसको एक बार आपको ले लेना है और जो बच जाता है उसको भी ले लेना है, छूटना कुछ भी नहीं चाहिए। या फिर आप ऐसा बोल सकते हो कि हर एक वैल्यू की, हर एक डिजिट की मैक्सिमम पावर आपको लेनी होती है यहाँ पर। जैसे तीन हम लोगों ने ले लिया, फिर इसके बाद क्या बनता है, दो बनता है अपने पास, ठीक है, तो दो भी ले लिया। फिर क्या बनता है अपने पास, तीन दो सात छः ग्यारह, बहुत सारी चीज़ें बनती हैं। तो तीन बन गया, सात बन गया। अब इतना इसको ऐसे मत करो, बिल्कुल आसान रखते हैं ना, सबकी मैक्सिमम पावर रखनी है आपको। तो देखो थ्री की मैक्सिमम पावर क्या दिखाई दे रही है आप लोगों को, थ्री की मैक्सिमम पावर, इसको हटा ही दो, ये तो बच्चों वाला मेथड हो गया, ठीक है। थ्री की मैक्सिमम पावर नाइन दिख रही है तो ये नाइन हो गया। अच्छा सेवन तो एक ही बार दिख रहा है तो उसको आप एक बार ही लेंगे। और क्या बचता है, टू, टू की मैक्सिमम पावर क्या बनती है, टू का स्क्वायर मतलब फोर बनता है। और इलेवन, ये क्या बन गया, इलेवन एक बार ही है तो यही बन गया। एक बार देख लें यहाँ पर इतना क्लियर है कि नहीं, ठीक है, ये आपका LCM बन जाएगा। बट आपसे कहा गया कि LCM नहीं चाहिए, क्या पढ़ा फिर से पढ़िए, least perfect square, perfect square चाहिए और सबसे डिविजिबल। तो अभी ये जो आपने नंबर निकाला ये इनका LCM है और वो इन सबसे डिविजिबल है, बट आपको लीस्ट स्क्वायर चाहिए ना, तो जरा स्क्वायर देखो, नाइन इसको हम देख सकते हैं थ्री का स्क्वायर है, सेवन का कोई वैल्यू नहीं दिख रही साथ में जो मिलके स्क्वायर बने। तो क्या करोगे आप लोग, जो स्क्वायर नहीं बन रहा है ना उसे स्क्वायर बना दो। क्या बोला, फिर से सुनो, जो स्क्वायर नहीं बन रहा है उसे स्क्वायर बना दो। कैसे बनेगा भाई, देखो नाइन तो ऑलरेडी स्क्वायर है, कोई दिक्कत नहीं करेगा। सेवन को स्क्वायर बनाने के लिए एक बार और सेवन से यहाँ मल्टीप्लाई कराएंगे, फोर ऑलरेडी स्क्वायर है, कोई दिक्कत नहीं करेगा, और इलेवन को भी एक बार मल्टीप्लाई कराएंगे अलग से तो स्क्वायर बन जाएगा। भाई समझ पा रहे हो ना क्यों कर रहे हैं ये चीज़, इसलिए कर रहे हैं ताकि एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाए, अदरवाइज कोई नहीं पड़ी ये करने की, नॉर्मल हम यही छोड़ते, बट LCM पूछा नहीं गया, परफेक्ट स्क्वायर चाहिए। तो ये क्या बनेगा, नाइन इंटू सेवन का square forty nine into four into one twenty one, ये आपका चलेगा। और अब आपको कराना पड़ेगा इसका मल्टीप्लिकेशन, और मल्टीप्लिकेशन कराने के बाद आंसर क्या आएगा वो आपको यहाँ पर कमेंट करना है, ठीक है, कमेंट करना है आंसर क्या आएगा। यूनिट डिजिट से क्या आप कर सकते हैं, लास्ट के दो डिजिट से कर सकते हैं, सारा का सारा चेक करना आपका काम है, ठीक। थोड़ा ये लेंदी प्रोसेस है, मुझे पता है थोड़ा लेंदी प्रोसेस है, बट क्या करें, करना पड़ेगा। और थोड़ा पहले ही एग्जाम पे आया क्वेश्चन था, थोड़ा प्रीवियस ईयर में पूछा गया, मतलब प्रीवियस के भी प्रीवियस, अच्छा लगा तो मैंने उठा लिया। इसका आंसर बता दूं आपको, ऑप्शन थ्री है इसका आंसर, ठीक है, कर लेना और चेक कर लेना कि सही है कि नहीं, राइट। चलो तो मेन चीज़ समझे ना कि LCM जब निकालते हो तो LCM जो होता है वो डिविजिबल नंबर आता है, ठीक है, LCM होता है डिविजिबल नंबर। और जब आपसे बात करेंगे कि ऐसा नंबर जो कंप्लीट स्क्वायर भी है तो आपको देखना पड़ेगा, स्क्वायर बनाना पड़ेगा। जो टर्म स्क्वायर बना रहे हैं ठीक है, जो नहीं बना रहे हैं उसको आपको अलग से मैनेज इस तरीके से करना पड़ता है। क्लियर है बात? चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए यहाँ पर आप लोगों से क्या बोला गया है, क्वेश्चन पढ़ लें एक बार अच्छे से, देख लो भाई।
क्वेश्चन में आपसे ये कहते हैं कि the least number which when divided by four five and six leaves remainder one two and three respectively. वो लीस्ट नंबर, वो न्यूनतम संख्या बताइए जिसे जब चार, पाँच और छः से भाग दें तो शेषफल जो आपको मिलता है वो शेषफल कितना बचे, एक, दो और तीन बचे। वो न्यूनतम संख्या जिसे जब भाग दें चार, पाँच और छः से तो शेषफल बचे एक, दो और तीन। अब देखो यार, इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम पे बहुत आते हैं, बहुत बार आए हैं। तो कैसे करना होता है, ये एक डेफिनेट पैटर्न को फॉलो करते हैं। वो पैटर्न समझ लो यहाँ पर क्या है, ठीक है। आपको दिख रहा है फोर फाइव सिक्स से डिवाइड करना, तो ये डिविजर्स हैं। लीस्ट का मतलब एक चीज़ समझ जाते हो कि यहाँ पर हमें LCM तो निकालना पड़ेगा, ठीक है। डिवाइडेड बाई से भी समझ रहे हो कि LCM ही निकालना है। अच्छा, फोर फाइव सिक्स से डिवाइड करोगे आप और जो रिमाइंडर बचेंगे वो वन टू थ्री बच रहे हैं, वन टू थ्री। अच्छा, इनका डिफरेंस जरा देखो, अगर मैं बोलूँ आपसे फोर और वन का डिफरेंस कितना आएगा तो थ्री आ रहा है। मैंने कहा दूसरे का निकालो, थ्री आया। मैंने कहा तीसरे का भी निकालो, क्या ये भी थ्री आ रहा है? बिल्कुल सही आया। तो आपने देखा कि इन सभी में जिनसे डिवाइड कर रहे हैं और जो रिमाइंडर्स मिल रहे हैं इनके डिफरेंस की अगर बात करें तो अपने पास कॉमन डिफरेंस कितना आता है। इस टाइप के क्वेश्चन मैंने बेसिक्स में आपको बताए हैं ऑलरेडी, बट समझ लो तो मैं ज़्यादा यहाँ पर नहीं बताऊंगा, वहाँ देख लेना, बहुत सारे ऐसे बताए हैं। तो जो कॉमन डिफरेंस आया वो कितना आया, एक आया। अब आपसे जो नंबर पूछा गया वो नंबर क्या होगा, आपसे कहा गया रिक्वायर्ड नंबर बताइए, डिवाइड करें फोर फाइव सिक्स से। आपको पता है जिनसे डिवाइड करना होता है उन्हीं का हम लोग LCM लेते हैं, बेसिक्स में करें ना क्वेश्चन। तो रिक्वायर्ड नंबर क्या होगा कि आपको चाहिए होगा LCM, किसका, फोर फाइव और सिक्स का। तो LCM ऑफ फोर फाइव सिक्स इसकी आपको नीड होगी। और क्या करना होता है, बस एक स्टेप है, केवल एक स्टेप एक्स्ट्रा। वो क्या है कि भाई ये जो कॉमन डिफरेंस है ना, इस कॉमन डिफरेंस को यहाँ से हटा दिया करो। तो कोई टफ वैल्यू नहीं है, फोर फाइव और सिक्स का LCM कितना हो जाता है, ये आपका सिक्सटी हो जाता है। देख लो भाई इतना तो आता होगा, फोर फाइव सिक्स का LCM sixty minus common difference three कर देंगे तो इसका जो आंसर है वो आंसर इसका फिफ्टी सेवन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन। क्या बात क्लियर हुई, अच्छे से समझ में आई, कुछ चीज़ें क्लियर हुई? तो इस तरीके से आपको करना है। क्या बोलेंगे, डिविजर्स दिए होंगे और रिमाइंडर दिया होगा। आप इसको ध्यान से देखोगे तो हर बार का जो डिफरेंस आ रहा होगा, कॉमन डिफरेंस जो होगा सभी में सेम आ रहा होगा, इसीलिए कॉमन डिफरेंस उसको बोलते हैं, ठीक है। तो LCM निकालेंगे डिविजर्स का, जिससे डिवाइड कर रहे थे, कॉमन डिफरेंस को सब्ट्रैक्ट कर दो, आंसर मिल जाएगा। क्या क्लियर है? आगे बढ़ें, नेक्स्ट देखें। चलो ये क्वेश्चन देखो, the smallest number which when divided by twelve and sixteen leaves remainder five and nine respectively. तो यार जो बताया एग्जैक्ट वही है, बिल्कुल वही चीज़ है ना कि बारह सोलह से भाग देना है। वैसे होमवर्क था लेकिन अब देख लो पाँच और नौ बचेगा, मैं पूरा बताने वाला भी नहीं हूँ। इनका डिफरेंस देख लो, बारह और पाँच का डिफरेंस कितना होता है सात, सोलह नौ का डिफरेंस कितना है सात। तो रिक्वायर्ड नंबर क्या होगा आप लोगों के लिए, रिक्वायर्ड नंबर होगा LCM किसका, LCM होना चाहिए बारह और सोलह का, और माइनस कॉमन डिफरेंस कितना होगा सेवन। सॉल्व कर लोगे आपको मिल जाएगा आंसर। और इसका आंसर क्या होगा ये आप लोग क्या बोलूं यार, LCM बारह और सोलह का सामने ही दिख रहा है, फोर्टी एट में से सेवन सब्ट्रैक्ट कर दो फोर्टी वन। क्या इतना घटिया क्वेश्चन का इसका आंसर क्या दें, सामने दिख रहा है यार ना, तुरंत दे दोगे होमवर्क। ऐसे ऐसे क्वेश्चन को होमवर्क बोलना भी क्या होता है ना, बेइज्जती होती है। तो बहुत ईजी क्वेश्चन है, I think यार सभी को आ गया होगा। न, अगला क्वेश्चन देखो, यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंस आया यार, इस टाइप के क्वेश्चंस जब आते हैं तो स्टूडेंट थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ थोड़ा सा बताऊँ, जैसे यहाँ पर है ना लास्ट क्वेश्चन जो मैंने आपको बताया, मैंने यहाँ पे कुछ चीज़ें छुपाई हुई हैं। जैसे देखो यहाँ पे तो नहीं, यहाँ से स्टार्ट था। यहाँ पर जब फॉर्मूला लिखते हो ना तो इसके यहाँ पर एन लगा होता है आपकी बुक्स में, यहाँ पर भी एन लगा होता है आपकी बुक्स में। तो आप लोग बोलेंगे सर फिर यहाँ पे आपने एन क्यों नहीं लगाया? उसका भी रीज़न है यार। देखो यहाँ पर आपसे बोला है स्मॉलेस्ट, एक्चुअली क्या होता है एन की जगह आपको वैल्यूज़ रखनी होती हैं। अब जब वैल्यूज़ क्या होगी तो आप एन की जगह अगर वन रखते हैं तो नंबर आपका डिविजिबल होगा। अगर एन इक्वल्स आप वन रखते हैं तो क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल सही होगा और जो आपका नंबर आएगा वो होगा स्मॉलेस्ट, ठीक है, स्मॉलेस्ट सबसे छोटा होगा। अगर आपसे सेकंड स्मॉलेस्ट पूछे तो आपको एन की जगह टू रखना है, थर्ड स्मॉलेस्ट पूछे एन की जगह थ्री रखना है। इस तरीके से आप क्वेश्चंस और आगे भी बढ़ा सकते हैं और एग्जाम पे ऐसे क्वेश्चंस आपके आराम से बन सकते हैं, किसी भी एग्जाम पे, कोई बड़ी चीज़ नहीं है ये। ऐसे ही अगर हम अगले की बात करें तो यहाँ पर भी बिकॉज स्मॉलेस्ट बोला गया था तो स्मॉलेस्ट के लिए क्या होता है, एन की जगह जो होता है वो वन रखा जाता है। जब भी आप स्मॉलेस्ट की बात करेंगे कि भाई सबसे छोटी चाहिए तो स्मॉलेस्ट के केस में क्या होता है, एन की जगह पर वन होता है। क्लियर है बात? तो यहाँ पर मुझे कुछ करना नहीं पड़ा बिकॉज वन से मल्टीप्लिकेशन तो वही बन जाएगा आपका। लेकिन जब अगले क्वेश्चन पे आते हैं तो यहाँ पर क्या बोला गया कि स्मॉलेस्ट आपको नहीं चाहिए, कह रहे हैं the number which when divided by ten, देखो बोला नहीं है यहाँ पर, ठीक है, लेकिन आपको पता होना चाहिए, the number which when divided by ten leaves a remainder nine, दस से भाग दें शेषफल कितना बचाएगा नौ। डिवीजर मैं इस तरफ लिख रहा हूँ और रिमाइंडर इधर लिखना है, इसी तरीके सब लोग कर रहे थे, ठीक है। And when divided by nine leaves remainder eight, common difference one दिखा, and when divided by eight leaves difference seven. तो आपको ये दिखा कि इन सभी केसेस के अंदर जो कॉमन डिफरेंस आता है, कॉमन डिफरेंस, ये कॉमन डिफरेंस इन सभी का कितना आया, वन आया है ना। तो भाई कॉमन डिफरेंस अगर वन आया तो इसका जो रिक्वायर्ड नंबर होगा, जो आवश्यक संख्या होगी वो क्या बनेगी, ये होगा n इंटू LCM किसका, LCM of ten nine eight, ठीक है, टेन नाइन एट एंड प्लस में कितना होगा, सॉरी प्लस नहीं होगा, leaves a remainder, find the number which divided by ten nine eight when, एक मिनट रुको यार क्या पढ़ दिया मैंने, number when divided by ten nine and क्या ten leaves remainder nine, nine leaves remainder eight and eight leaves remainder seven. यार कुछ नहीं था यार, मैंने कहा अगला क्वेश्चन शायद मैंने इसको समझ लिया, कुछ नहीं था ऐसा, बस इतना ही था कि कुछ नहीं यार, बस इतना ही है, केवल इतना है भैया, माफ़ करना मुझे यहाँ पर, ठीक है, ये बताना ही नहीं था मुझे क्वेश्चन, ये क्वेश्चन खुद कर लो यार, मैं क्या बताऊँ इसका, <laughs> कुछ भी नहीं है, मुझे लगा वो अगला क्वेश्चन है, ठीक है, अभी जब सामने देख रहा हूँ तो कुछ और रखा हुआ है। बहुत लंबा क्वेश्चन देख के ना लग रहा है कि कठिन हो गया, लेकिन ये जितना <laughs> लंबा क्वेश्चन उतना ही घटिया क्वेश्चन है। आंसर इसका आप लोग खुद बता देंगे, ठीक है, आंसर आप लोग इसका खुद बताएंगे। और क्या यार ये भी मतलब ऐसा क्वेश्चन है ना कि सामने आंसर दिख रहा है, अब कमेंट कर देना, मैं नहीं बता रहा यार इस कहाँ इसको इतना हाइप दे दिया मैंने। ये क्वेश्चन देखो।
कह रहे हैं what is the smallest number which when divided which leaves remainder three when divided by any of the numbers five eight nine but leaves no remainder when it is divided by nine. ये जो आपको सबसे स्टार्टिंग में क्वेश्चंस बताए जाते हैं ना, उससे रिलेट करता आता है कि what is the smallest number, न्यूनतम संख्या बताएँ जिसे जब डिवाइड करें किससे, पाँच छः या आठ, पाँच छः या आठ को ले लो, ठीक है, फाइव सिक्स और एट में से आप किसी को भी ले लो, जब इनसे डिवाइड करते हो तो रिमाइंडर थ्री बचेगा। लेकिन जब आप इसे नाइन से डिवाइड करते हो तो कोई भी रिमाइंडर नहीं बचेगा, मतलब नाइन से कंप्लीट डिविजिबल हो जाना चाहिए, ठीक है, नाइन से कंप्लीट डिवीजन होना चाहिए। तो डिविजिबिलिटी वगैरह सब कुछ पढ़ के आए हो, दिमाग में कुछ ना कुछ तो डिविजिबिलिटी भी गया ही होगा, ठीक है ना। बट यूनिट डिजिट मतलब डिविजिबिलिटीज कर नहीं पा रहे हो क्योंकि केवल एक ऑप्शन वन ट्वेंटी थ्री को आप लोग यहाँ पे हटा पा रहे हो, बाकी तो कोई सारे के सारे नाइन से डिविजिबल हैं, ठीक है। अ, एक मिनट, सात आठ नौ ये भी डिविजिबल नहीं है, टू फोर्टी थ्री, चार तीन सात दो नौ छः तीन नौ, अब इन दोनों में बारी फंस जाती है। चलो मैं बताता हूँ क्या होता है। Smallest number which when divided by three leaves remain, क्या पढ़ रहा हूँ यार मैं, what is the smallest number which leaves remainder three when divided by any of the numbers five six eight, पाँच छः आठ से भाग दें शेषफल तीन बचे, लेकिन जब नौ से भाग दें तो कोई शेषफल नहीं बचे। तो इसका मतलब क्या है, ये नंबर जो आपका होगा ये होगा, थोड़ा जगह चाहिए, ठीक है, जो रिक्वायर्ड नंबर बनेगा, इसे जनरल स्टेटमेंट लिख लो, n into LCM of five six eight. अच्छा मुझे केवल इतना बताओ कि अगर मैं n into LCM of five six eight इतना निकाल लूँ, n गुणे इन सभी का LCM, तो मुझे क्या मिलेगा? तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि अगर आप इन सभी का LCM निकाल लें तो आपको एक ऐसा नंबर मिल जाएगा जो फोर सिक्स एट से कंप्लीटली डिविजिबल होगा, हाँ या ना? अगर मैं थ्री ऐड कर दूं तो क्या ये क्वेश्चन की कंप्लीट कंडीशन को सेटिस्फाई कर देगा, मींस थ्री भी रिमाइंडर छोड़ेगा? बिल्कुल। तो n का रोल क्या है, n का रोल n की वैल्यूज रख के आप ये देखते चले जाएंगे कि कहां पर वो नाइन से डिविजिबल हो रही है। जैसे कि अगर हम यहाँ की बात करें कि भाई, अ, n की यहाँ पर वैल्यू क्या, अ, सॉरी LCM की वैल्यू यहाँ पर क्या होती है, तो आप LCM की वैल्यू क्या बोल सकते हैं, वन ट्वेंटी बनता है क्या? साठ तो बनता नहीं है, वन ट्वेंटी बन जाता है इन सभी का LCM, देख लो भाई वन ट्वेंटी प्लस थ्री। अब अगर आप देखें यहाँ पर तो अगर आप n की जगह वन रखते हैं, अब क्या है, ये तो बन गया कि भाई एक सौ बीस प्लस तीन, n into one twenty plus three, ये तो बन गया। अब क्या है, n की वैल्यू रखकर चेक करना है। क्या चेक करना है कि अगर स्मॉलेस्ट की बात करें तो one twenty plus three means one twenty three आता है। तो यहाँ पर क्या होगा, क्या ये नंबर जो आया वन ट्वेंटी थ्री, भाई ये तो है कि ये फाइव सिक्स और एट से डिवाइड करने पर थ्री रिमाइंडर देगा, बट क्या ये नाइन से डिविजिबल है? यार एक तो ऑप्शन पे नहीं दिया है, दूसरा आपको दिख रहा है नाइन से डिविजिबल है भी नहीं। अब अगर ऐसा नहीं है तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर n की जगह पे टू रख लेंगे, n की जगह दो रख लिया, n की जगह दो रखा तो क्या हुआ, यहाँ पर हुआ था वन इंटू वन ट्वेंटी, यहाँ हो जाएगा two into one twenty plus three. अब ये क्या बनेगा, वन ट्वेंटी इंटू टू कितना हो जाता है, two forty, two forty plus three means two forty three बना। आप लोग समझ गए यार, ये तो आंसर बन गया, because, uh, कहाँ स्मॉलेस्ट, वो छः सौ तीन कहाँ जा रहा है, बहुत दूर है।
तो 243 को अगर देखें तो डिवाइड करने पे 5 6 8 से डिवाइड करोगे सब पे रिमाइंडर 3 बचेगा, पहली बात। और जब आप इसको 9 से डिवाइड करोगे तो कुछ बचने वाला भी नहीं है यहाँ पर। क्लियर है बात? तो इस तरीके से आपने देखा कि यहाँ 243 हो गया। तो ऐसा क्या था इसमें, चेंज क्या था, ये बिल्कुल पहले क्वेश्चन की तरह था। पहला क्वेश्चन मतलब क्या हुआ यार, जिससे स्टार्ट किया था, याद है कुछ? बिल्कुल क्लास जिनसे क्वेश्चन से स्टार्ट होते हैं, बिल्कुल बेसिक्स क्वेश्चन होते हैं, तो वो तो यहाँ पर बनेंगे ही। साथ ही साथ आपने देखा n into L C M plus three, ये n की वैल्यू रख के फिर चेक करते हैं कि कहाँ पर क्या चीज़ बनने वाली है। अब इस पर अब एक होमवर्क जैसी चीज़ मैं आपको दे रहा हूँ। एक्चुअली ये क्या है ना, जो मैंने आपको एक तरीका है नॉर्मल, वो मैंने आपको बताया है, ठीक। आप इसके अंदर थोड़ा सर्चिंग करिए, यहाँ पर आपको एक तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस मिलेंगे और एग्जाम पे तो ऐसा बहुत ज़्यादा नहीं दिखाई देंगे, बट आपको ऐसे दिखेंगे कहीं पे 13 से डिविजिबिलिटी हो सकता है, कहीं 19 से हो जाए, हो सकता है कहीं बड़ी डिविजिबिलिटी भी हो जाए, क्योंकि भाई यहाँ पर n की वैल्यू रख के आप लोग चेक करते हैं। तो क्या यार हर बार 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ऐसी वैल्यू रख के चेक करना पड़ेगा कि क्या बन रहा है, या फिर या कुछ छोटा मेथड भी ऐसा पॉसिबल है जिससे हम ये देख लें कि भाई अब आगे क्या हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा आपको वक्त देता हूँ कि आप इस पर सर्च करें, ठीक। सर्च करने का फ़ायदा क्या होगा, जो करेंगे और मुझसे पूछेंगे कि हाँ सर मुझे ऐसा दिखाई दिया, तो मैं अगले क्वेश्चन पे डिस्कस कर दूंगा, या इसके लास्ट तक जैसे ही आएगा मैं डिस्कस कर दूंगा। अगर नहीं करोगे तो डिस्कस नहीं करूंगा। तो मेथड बहुत अच्छा है एक, और अगर चाहिए थोड़ी मेहनत खुद से भी करो, मैं तो तैयार हूँ ही, आप हिंट करो कि सर ये बता दीजिए, मैं वो पढ़ा दूंगा आपको। क्लियर है बात? तो यहाँ थोड़ा मेहनत करेंगे, क्या हायर वैल्यूज पे कहाँ तक गया है, ssc कहाँ तक गया है, ssc को छोड़ दो cds भी कहाँ तक गया है ऐसे क्वेश्चन में किसी भी हायर वैल्यू पर, ठीक है। और उस हायर वैल्यू की कोई ट्रिक भी बनती है क्या, होमवर्क, ठीक। चलो अगला question, the least number which when divided by 16, 18, 20, 25 leaves 4 as remainder, but when divided by 7 leaves no remainder। समझ गए, वही ये चीज, 16, 18, 20, 25 से भाग देते हो तो 4 शेषफल बचता है, लेकिन अगर 7 से डिवाइड करें तो कोई शेषफल नहीं बचेगा। तो समझना क्या हुआ, LCM निकालना है। LCM किसका, 16, 18, 20, 25 का, ठीक है। रिमाइंडर 4 बचाना है तो n into LCM of 16, 18, 20, 25 plus 4, n की वैल्यू रख के आपको चेक करना है यहाँ पर। तो आप बेसिक फॉर्मेट तो यही बोल देंगे तुरंत कि रिक्वायर्ड नंबर क्या है, सही से लिखो, n इंटू मिट जा, n into LCM of 16, 18, 20, 25 and plus कितना, जो रिमाइंडर चाहिए 4। अब यहाँ पर आपको सॉल्व करना है और इसका आंसर बताना है। इसका आंसर जो है वो आप कमेंट करेंगे, शायद ऑप्शन नंबर छोड़ो 4 है कि नहीं चेक करना, बता दिया वैसे मैंने, ठीक है। तो अब इसको आप लोग करेंगे, आंसर इसका कमेंट सेक्शन पे लिखेंगे।
ठीक है, और क्या चीज़ें बनती हैं वो देखते हैं। और अब जो बनती है वो है सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, सबसे इंपॉर्टेंट जो इस चैप्टर है पूरे मैथमेटिक्स पे, इवन इस चैनल पे है, और वो है चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चैनल को सब्सक्राइब करो जिन लोगों ने नहीं किया, जिन मक्कारों ने, और बेल आइकन कर लो ताकि यूट्यूब अपडेट भेजता रहे। कभी यूट्यूब नहीं भेज पाएगा तो मैं भेज देता हूँ, उसके लिए आप लोगों को हमारे ग्रुप्स को फॉलो करना पड़ेगा सारी सारी चीज़ों के लिए। और ग्रुप्स के सारे के सारे लिंक डिस्क्रिप्शन पे हैं। फेसबुक का ग्रुप, दो ग्रुप बने हुए हैं, फेसबुक का पेज, telegram का चैनल, और मेरे जितने भी सोशल मीडिया हैंडल्स है, पर्सनल जो मेरे हैंडल्स हैं आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हो, जैसे इंस्टाग्राम है या फेसबुक है, सब सारे के सारे लिंक डिस्क्रिप्शन पे दिए हैं। जाओ फॉलो करो और एक बढ़िया से कम्युनिटी बनाओ, और इस वीडियो को शेयर करो यार सबके साथ, जितने लोग देखेंगे सबके सब अपने सारे के सारे फ्रेंड के साथ शेयर करो अगर यहां तक रुके हुए हो तो, ठीक है। और ईमानदारी से शेयर करना है, क्लियर है ना बात। और साथ ही साथ आ, कोई भी डाउट है तो आप इस नंबर पर सेंड कर सकते हो, क्लास रिलेटेड कोई क्वेरी है तो आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हो, काउंसलर से बात हो जाएगी। और आज के लिए इतना ही रखेंगे, हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट क्लास पर। बाय।